पाठ आठ। नाम, पुरुष या स्त्री, लिंग। नेम्स, मेल और फीमेल, जेंडर। देखिए, पढ़िए और समझिए। पिताजी खाना खा रहे हैं, माताजी खाना बना रही हैं। चूहा दौड़ रहा है, बिल्ली दूध पी रही है। ऊपर दिए वाक्यों में आए रंगीन शब्द पिताजी और चूहा पुरुष जाति के हैं तथा माताजी और बिल्ली शब्द स्त्री जाति के हैं। शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष अथवा स्त्री जाति का पता चले, उस रूप को लिंग कहते हैं। लिंग के भेद। पुल्लिंग, मैस्कुलिन, जिन शब्दों से पुरुष जाति के होने का पता चले, वे शब्द पुल्लिंग वर्ग में आते हैं, जैसे हाथी, आम, केला, नौकर आदि। स्त्रीलिंग, फेमिनिन, जिन शब्दों से स्त्री जाति के होने का पता चले, वे शब्द स्त्रीलिंग वर्ग में आते हैं, जैसे हथनी, चीनी, लकड़ी, नौकरानी आदि। पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, शेर, शेरनी, बेटा, बेटी, घोड़ा, घोड़ी, चाचा, चाची, नौकर, नौकरानी, चूहा, चूहिया। हमने सीखा। शब्दों के जिस रूप से स्त्री या पुरुष होने का पता चले, उस रूप को लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग शब्दों में पुरुष जाति के शब्द आते हैं, स्त्रीलिंग शब्दों में स्त्री जाति के शब्द आते हैं।